हाँ जी बच्चों, आज की क्लास में बेटा हमने जो डिस्कशन करना है, अकोमोडेशन प्रोवाइडेड इन होटल। अगर बेटा किसी एम्प्लॉय को होटल में स्टे करने की सुविधा दी गई है इन केस ऑफ ट्रांसफ़र, यहाँ पे बेटा जो होटल में स्टे करने की सुविधा की मैं बात कर रहा हूँ, in case of transfer of employees. हाँ जी बेटा, यदि किसी कर्मचारी की एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर ट्रांसफ़र कर दी जाती है तो एम्प्लॉयर के द्वारा यदि उसको होटल में ठहरने की सुविधा दी गई है तब तक के लिए जब तक उसका वहाँ रहने का परमानेंट बंदोबस्त नहीं हो जाता, तो उस सुविधा का टैक्सेबल अमाउंट हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। हाँ जी बेटा, ध्यान से सुनना। मान लीजिए मेरी बेटा यहाँ से ट्रांसफ़र हो गई, मेरी ट्रांसफ़र कर दी गवर्नमेंट ने हिसार में, और मेरे को गवर्नमेंट कहती है जी कल ही आपको ज्वाइन करना है। तो उस केस में बेटा मेरे को अपना यहाँ से अपनी पूरी फैमिली को शिफ्ट करना है, तो पूरी फैमिली को शिफ्ट मैं एकदम तो कर नहीं सकता, उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो उसके लिए मेरा एम्प्लॉयर मुझे ये सुविधा दे सकता है कि जब तक आप अपनी पूरी फैमिली को यहाँ से नई जगह पे शिफ्ट नहीं कर लेते तब तक आप वहीं स्टे करोगे। और उसके लिए मेरा एम्प्लॉयर उसने मेरे लिए बेटा होटल का अरेंजमेंट कर दिया है, होटल में मेरे लिए रूम बुक करवा दिया उसने। उसने मुझे बता दिया कि हिसार में ये होटल है, उस होटल में जाकर आप स्टे करोगे, मैंने सारी बुकिंग करवा दी है, ठीक है। तो उस सुविधा के ऊपर टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा, कैसे लगेगा, उसकी हमने आज चर्चा करनी है, ठीक है। तो देखो कैसे करेंगे। हाँ जी बेटा, देखो जी, एक Example ले रहा हूँ बेटा। हाँ जी बच्चों, इधर देखिए, ये एक एम्प्लॉई है, चैट बॉक्स में मुझे विकास दिखाई दे रहा है तो मैं विकास को ले रहा हूँ। हाँ जी बेटा, ये एक एम्प्लॉई है जिसका नाम क्या है, विकास, ठीक है बेटा। विकास जो एम्प्लॉई है, इसके एम्प्लॉयर ने इसकी बेटा ट्रांसफ़र कर दी।
विकास पहले कहाँ पर जॉब कर रहा था? हाँ जी बेटा, मान लेते हैं पहले ये जॉब कर रहा है जींद में, और अब बेटा इसकी ट्रांसफ़र कहाँ कर दी? ट्रांसफ़र कर दी बेटा पानीपत में। ठीक है जी। अब इसको अपनी पूरी फैमिली को बेटा शिफ्ट करना है। इसको अपनी पूरी फैमिली को, विकास को, अपना, अपने बीवी बच्चों को बेटा कहाँ पे शिफ्ट करना है? पानीपत शिफ्ट करना है। हाँ जी बेटा, और शिफ्ट करने के लिए बेटा विकास को क्या चाहिए? टाइम चाहिए। बट इसका बॉस, इसके बॉस ने इसको ऑर्डर दिया है भाई आपको जो कल ही वहाँ पर ज्वाइन करना है, यानी कि ज्वाइनिंग जो इसकी पानीपत में आई हुई है वो इमीडिएटली आई हुई है। तो उस केस में इसका जो एम्प्लॉयर है, सपोज कीजिए ये जॉब करता है एक्सिस बैंक में। हाँ जी बेटा, विकास एक्सिस बैंक का एम्प्लॉई है। तो एक्सिस बैंक ने क्या किया, एक्सिस बैंक बेटा कौन हो गया इसका एम्प्लॉयर? एक्सिस बैंक ने पानीपत में इस होटल के अंदर विकास का बेटा अरेंजमेंट करवा दिया, यहाँ बुकिंग करवा दी। ठीक है जी, विकास के लिए होटल में स्टे करने की बुकिंग करवा दी। और जब तक विकास के रहने का वहाँ परमानेंट अरेंजमेंट नहीं हो जाता विद फैमिली, तब तक विकास इसी होटल के अंदर स्टे करेगा। तो अब क्वेश्चन अराइज ये होता है कि विकास को जो होटल में ठहरने की सुविधा दी गई है, क्या उसकी इस सुविधा के ऊपर income tax department tax charge करेगा या नहीं करेगा? ठीक है बेटा, आप बताओ टैक्स चार्ज होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? आप सभी बच्चे चैट बॉक्स में लिखिए, पहले मैं आपके व्यूज सुनना चाहता हूँ। हाँ जी बेटा, आप बेटा अपने व्यूज़ बताओ। सोनिका कह रही है नहीं सर टैक्स नहीं लगना चाहिए, विकास कहता है टैक्स लगना चाहिए। हाँ जी बेटा, अब सुनो ध्यान से, सुनो बेटा मेरी बात ध्यान से। अब यहाँ पे दो बातें हैं। हाँ जी बेटा, यहाँ पे बेटा दो बातें हैं, ध्यान से सुनिएगा। हाँ जी बेटा, पहली बात, अगर आपको ये देखना है कि विकास को जो होटल में जो फैसिलिटी दी, दी गई है स्टे करने की, वो कितने पीरियड के लिए दी गई है। आपको बेटा एक चीज़ देखनी है, period of stay, period of stay in hotel. हाँ जी बेटा, अब इसमें दो बातें हैं। अगर होटल में जो स्टे का पीरियड है वो less than equal to fifteen days है, हाँ जी बेटा, पंद्रह दिन या पंद्रह दिन से कम है। और दूसरा केस बेटा ये, अगर period of stay in hotel more than fifteen days है, पंद्रह दिन से ज़्यादा का है, तो क्या होगा? हाँ जी बेटा, दोनों सिचुएशन में क्या होगा? पहले मैं केस वन को डिस्कस कर रहा हूँ। ये हमारा केस वन है और ये बेटा केस नंबर टू है। तो केस वन के केस में अगर होटल में स्टे करने की जो अवधि है वो पंद्रह दिन से कम की है, तो इस केस में बेटा टैक्सेबल अमाउंट होगा नील, कोई टैक्स नहीं लगेगा। चलो जी, अब आ जाओ बेटा सेकंड केस पे। सेकंड केस में क्या है, अगर होटल में स्टे की अवधि बेटा पंद्रह दिन से ज़्यादा है तो उस केस में बेटा टैक्स लगेगा परक्यूजिट के ऊपर, और उस केस में वैल्यू ऑफ परक्यूजिट कैसे निकालेंगे? हाँ जी बेटा, taxable amount is equal to twenty four percent of salary, हाँ जी बेटा, twenty four percent of salary और actual rent paid, actual rent paid by employer to hotel whichever is less. हाँ जी बेटा, जो भी दोनों में कम होगा वो टैक्सेबल होगा। हाँ जी बेटा, twenty four percent of salary और actual rent paid by employer to hotel whichever is less. अब यहाँ पे जो ध्यान रखने वाली बात है वो क्या है, जो मैंने ये लिखवाया twenty four percent of salary, salary बेटा रेलिवेंट पीरियड की लेनी है। हाँ जी बेटा, अब रेलिवेंट पीरियड का मीनिंग क्या है यहाँ पर? रेलिवेंट पीरियड का मतलब है बेटा period of stay in hotel. Relevant period means the period of stay in hotel. हाँ जी बेटा, सपोज करो एम्प्लॉई होटल में अठारह दिन रहा तो अठारह दिन की सैलरी लेनी है। अगर एम्प्लॉई होटल में थर्टी डेज रहा तो सैलरी भी थर्टी डेज की ही लेनी है। तो ये ध्यान रखना, सैलरी रेलिवेंट पीरियड की लेनी है। रेलिवेंट पीरियड का मतलब period of stay in the hotel. यहाँ पे कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूजन क्या हो जाता है, जैसे मैंने बताया कि पंद्रह दिन से अगर वो ज़्यादा रहा हो तो टैक्सेबल अमाउंट इस तरीके से कैलकुलेट करना है, twenty four percent of salary. अब कई बच्चे क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए कर्मचारी का पीरियड ऑफ स्टे, हाँ जी बेटा ध्यान से सुनना ये जो बात मैं बता रहा हूँ। अगर कर्मचारी का पीरियड ऑफ स्टे अट्ठारह दिन का है, हाँ जी बेटा, अगर कर्मचारी का पीरियड ऑफ स्टे कितने दिन का है, अट्ठारह दिन, अट्ठारह दिन होटल में स्टे किया तो पूरे अट्ठारह दिन की सैलरी लेनी है और पूरे अट्ठारह दिन के ऊपर ही टैक्स लगेगा, पूरे अट्ठारह दिन की सैलरी। ऐसे नहीं होगा कि अट्ठारह में से पंद्रह दिन घटा दो, पंद्रह दिन घटा के तीन के ऊपर टैक्स लगेगा, ऐसा नहीं होगा। सैलरी बेटा पूरे अठारह दिन की लेनी है, ठीक है जी। अगर पंद्रह दिन से एक दिन भी फालतू हो गया, सोलह भी हो गए, तो टैक्सेबल कैटेगरी में आ जाएगा, और पंद्रह दिन तक है तो टैक्सेबल अमाउंट नहीं लोगा, बट डेज पूरे के पूरे लेने हैं। हाँ जी बेटा, अगर अट्ठारह दिन है तो अट्ठारह के अट्ठारह दिन की सैलरी लेंगे, अगर पच्चीस दिन है तो पच्चीस सैलरी। ऐसे नहीं करना पच्चीस में से कहीं पंद्रह माइनस करके टेन डेज की सैलरी लेंगे, नहीं, ठीक है। तो twenty four percent of salary of the relevant period. हाँ जी बेटा, विकास कह रहे हैं जिस दिन होटल लीव किया उसने क्या वो दिन भी लेना है जिस दिन होटल से वो जाएगा? हाँ जी बेटा, वो डिपेंड करता है, वो आपने सिर्फ ये देखना है होटल वालों को कितने दिन का पैसा दिया है। हाँ जी बेटा, होटल वालों को अगर आपने जिस दिन होटल छोड़ा है उस दिन का पैसा भी दिया है तो बेटा वो दिन काउंट होगा, ठीक है जी। देखो जी कैसे करना है। हाँ जी बेटा, इसको एक Example की हेल्प से समझते हैं। इसका बेटा स्क्रीनशॉट लेना तो ले लो, मैं अदरवाइज आगे मूव कर रहा हूँ, इसको क्लियर कर रहा हूँ। इसको बेटा मैं क्लियर कर रहा हूँ। चलो जी, हाँ जी बेटा देखिए, इसका बेटा Example करते हैं एक। एक बेटा मैंने अपनी तरफ से एक सम बनाया हुआ है, देखिए। Varun, Varun is employed in a company. Varun बेटा एक कंपनी में जॉब करता है at Delhi. He was transfer to Chennai, उसकी बेटा ट्रांसफ़र कर दी कहाँ पे, चेन्नई में, इन जून 2019।
हाँ जी बेटा, he stayed in a hotel, वो 25 दिन होटल में ठहरा। Then moved into a house provided by the employer. हाँ जी बेटा, 25 दिन होटल की सुविधा के बाद एम्प्लॉयर ने बेटा उसे एक मकान दे दिया रहने के लिए और वो वहाँ शिफ्ट कर गया। Compute the value of perquisite if Varun annual salary, Varun की जो एनुअल सैलरी है 4,38,000 है। द कंपनी पेड होटल, हाँ जी बेटा, कंपनी ने 800 रुपये पर डे के हिसाब से होटल का किराया दिया है और कर्मचारी से वरुण से, वरुण से 80 रुपये बेटा पर डे के हिसाब से चार्ज भी किया है। ठीक है, तो कैसे करेंगे इसको? हाँ जी बेटा देखिए, हाँ जी बेटा कैसे करना है। सबसे पहले बेटा यहाँ पे हमें निकालना क्या है वो लिख देते हैं, taxable value of perquisite. Perquisite का मतलब stay in hotel, facility of stay in hotel, इसकी हमने वैल्यूएशन करनी है। तो सबसे पहली बात बेटा क्या देखनी है, जरा चैट बॉक्स में लिखो, होटल में स्टे का जो पीरियड है वो बेटा ये देखना है 15 दिन से कम है या 15 दिन से ज़्यादा है। हाँ जी बेटा, यहाँ पे देखो जी फिर 25 डेज है। ठीक है, तो सबसे पहले हमने लिखना है, हाँ जी बेटा, period of stay in hotel is more than 15 days. ठीक है बेटा, तो अब क्या करेंगे, टैक्सेबल अमाउंट निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, सैलरी। टैक्सेबल अमाउंट हमें सैलरी चाहिए, salary of relevant period. Relevant period बेटा यहाँ कितने डेज है, 25 डेज। हमें 25 दिन की सैलरी लेनी है। और ध्यान रखना सैलरी में बेटा क्या क्या लेंगे, सैलरी में वही लेना है जो Rent free House में बताया था। सैलरी बेटा सेम लेंगे जो Rent free House में लिखवाई थी, basic pay plus dearness pay plus bonus plus fees plus commission plus all taxable allowances. But इस सम के अंदर बेटा सिर्फ क्या दिया हुआ है, इस सम के अंदर हमें सिर्फ सैलरी बेसिक पे दी हुई है 4,38,000। अब ध्यान से सुनिएगा, 4,38,000 रुपये जो सैलरी है, हाँ जी बेटा ये पूरे साल की है, ये बेटा सैलरी पूरे साल की है, 365 दिन की, 365 डेज। और हमें कितने डेज की चाहिए, हमें चाहिए 25 डेज की। तो 25 डेज की बेटा निकाल के बताओ जरा कितना आएगी।
सैलरी हमें रेलिवेंट पीरियड की निकालनी है, तो रेलिवेंट पीरियड बेटा 25 दिन है। 25 दिन की सैलरी कैसे निकालेंगे? चार लाख अड़तीस हज़ार divided by total number of days in year multiplied by number of days of stay in the hotel. तो इसको बेटा कैलकुलेट करो जरा। हाँ जी बेटा, थर्टी थाउजेंड आ गया ये, रुपीज़ थर्टी थाउजेंड। हाँ जी बेटा, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ आ गया। अब करना क्या है, अब बेटा मैंने आपको दो पॉइंट बताए थे अभी, टैक्सेबल अमाउंट निकालने के लिए दो पॉइंट हैं। एक तो बेटा twenty four percent of salary और अमाउंट पेड बाय एम्प्लॉयर। हाँ जी बेटा, चौबीस परसेंट बेटा करते हैं इसका। चौबीस परसेंट किसका? तीस हज़ार का। तीस हज़ार का बेटा चौबीस परसेंट करके बताओ कितना आएगा। हाँ जी बेटा, twenty four percent of thirty thousand, बहत्तर सौ रुपये आ गया। वेरी गुड जी। अब इस बहत्तर सौ की तुलना करनी है। हाँ जी बेटा, किससे करनी है? Amount paid by employer. Employer बेटा देखो कंपनी कितने रुपए पर डे दे रही है? कंपनी आठ सौ रुपये पर डे। हाँ जी बेटा, और कितने डेज का? पच्चीस दिनों का। पच्चीस दिनों का आठ सौ रुपये के हिसाब से कंपनी ने बेटा कितने रुपए पे किए? Twenty thousand. इन दोनों में बेटा विच एवरेज लेस देख लो, इन दोनों में विच एवरेज लेस। हाँ जी बेटा, विच एवरेज लेस बेटा ये आ गया सेवेंटी टू हंड्रेड। ठीक है जी, तो विच एवरेज लेस बेटा आ गया बहत्तर सौ रुपये लेस। अब बेटा इसमें से वो अमाउंट माइनस कर देंगे जो कर्मचारी से लिया गया है। Amount charge from employee, amount charge from employee. Hotel में बेटा जो ठहरने की सुविधा है उसके लिए कंपनी वरुण से, वरुण कौन है? एम्प्लॉई। वरुण से कितने रुपए चार्ज किए जा रहे हैं? अस्सी रुपये पर डे। हाँ जी बेटा, अस्सी रुपये पर डे के हिसाब से जब कंपनी उससे चार्ज करेगी कितने दिनों के? पच्चीस दिन के। हाँ जी बेटा, तो कितने रुपए हो जाएँगे? दो हज़ार रुपये। तो टैक्सेबल अमाउंट जो सैलरी हेड में आएगा, taxable amount under the head salary, हाँ जी बेटा, अंडर द हेड सैलरी कितना बनेगा? फिफ्टी टू हंड्रेड। ये बेटा हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, बताओ क्लियर है?
हाँ जी बेटा, देखो जी दोबारा से देख लो, मैं एक बार रिपीट कर रहा हूँ। सबसे पहले पूरे साल की सैलरी चार लाख अड़तीस हज़ार है। आपको सबसे पहली चीज़ क्या देखनी है कि कर्मचारी ने जो होटल में स्टे किया, क्या वो पीरियड पंद्रह दिन से कम है या ज़्यादा है। पंद्रह दिन से कम हो तो टैक्सेबल अमाउंट नहीं होगा, पूरा पूरे पंद्रह दिन हो तो भी नहीं होगा, पंद्रह दिन से बेटा ज़्यादा है तो टैक्सेबल होगा। यहाँ पे इस क्वेश्चन में ट्वेंटी फाइव डेज था, तो ट्वेंटी फाइव डेज की पहले क्या निकाल लो, सैलरी। ये पूरे साल की सैलरी दी हुई है, देखो चार लाख अड़तीस हज़ार रुपये सैलरी पूरे साल की है, तीन सौ पैंसठ दिन की। तो पच्चीस दिनों की सैलरी बेटा निकाल लो, पच्चीस दिन की सैलरी बनेगी तीस हज़ार। फिर बेटा क्या करना है, फिर सैलरी का चौबीस परसेंट, सैलरी का बेटा चौबीस परसेंट कर दो, ठीक है जी, चौबीस परसेंट बेटा बनेगा बहत्तर सौ। और amount paid by employer to hotel, hotel को बेटा कितना पैसा दिया है कंपनी ने, होटल को आठ सौ रुपये पर डे के हिसाब से पच्चीस दिनों के बीस हज़ार रुपये बेटा पे किए हैं। हाँ जी बेटा, कितने रुपये पे किए हैं, ट्वेंटी थाउजेंड। हाँ जी बेटा, दोनों में बेटा चेक कर लो विच एवरेज लेस, दोनों में विच एवरेज लेस कितना अमाउंट है, बहत्तर सौ और बीस हज़ार में बेटा बहत्तर सौ रुपये आ गया। और फिर ये देखो कर्मचारी से यदि कुछ लिया गया है, कर्मचारी से एट्टी रुपीज़ पर डे के हिसाब से पच्चीस दिनों का दो हज़ार रुपये कंपनी ने उससे चार्ज किया है, तो टैक्सेबल अमाउंट बेटा बावन सौ रुपये आ जाएगा। और सैलरी का बेटा मीनिंग वही है, सैलरी में क्या क्या लेना है, basic pay, dearness pay, bonus, fees, commission, same वही का वही जो आपको Rent free House में बताया था। All taxable allowances, all taxable allowances का मतलब है फुली टैक्सेबल और पार्शली टैक्सेबल दोनों। कमीशन बेटा लिख दिया मैंने, कमीशन कैसा भी हो। हाँ जी बेटा, चलो जी आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। इसका बेटा स्क्रीनशॉट लेना तो ले सकते हैं आप। हाँ जी बेटा देखिए, हाँ जी बेटा नेक्स्ट पॉइंट।
हाँ जी बेटा, ध्यान से सुनिएगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये है, अकोमोडेशन प्रोवाइडेड एट साइट। हाँ जी बेटा, अकोमोडेशन प्रोवाइडेड एट साइट, या इसको बेटा Remote Area भी बोल देते हैं, accommodation provided in remote area. यदि बेटा किसी कर्मचारी को, ध्यान से सुनना जी, यदि किसी कर्मचारी को किसी Remote Area के अंदर रहने की सुविधा दी गई है, Remote Area का मतलब बेटा क्या है सुनो, जैसे ये कोई एम्प्लॉई है, हाँ जी बेटा, ये एक एम्प्लॉई है मिस्टर अजय। हाँ जी बेटा, वैसे तो बेटा ये कहाँ पर जॉब करता है, इसका जो हेडक्वार्टर है बेटा दिल्ली है। हाँ जी बेटा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, दिल्ली में। और कंपनी ने बेटा इसको कहाँ पर भेज दिया, सपोज करो अजय जो है वो इंजीनियर है। हाँ जी बेटा, अजय जो है वो कैसा है, सिविल इंजीनियर। और कंपनी ने बेटा इसको कहाँ पर भेज दिया, कंपनी ने इसको भेज दिया हिमाचल में, दिल्ली से हिमाचल में। कंपनी ने बेटा कोई प्रोजेक्ट लिया हुआ है जो वन ईयर का प्रोजेक्ट है। हाँ जी बेटा, हिमाचल के अंदर कोई प्रोजेक्ट है, ये डैम बनाना है। हाँ जी बेटा, या साथ में ये लगा लो कोई पावर स्टेशन है, कोई पावर प्रोजेक्ट है। हाँ जी बेटा, हिमाचल में एक साल तक अजय वहीं रहेगा। कंपनी कह रही है भाई एक साल आपको वहीं पे स्टे करना है, ठीक है जी, जब तक कंपनी का प्रोजेक्ट पूरा नहीं हो जाता तब तक आप वापस नहीं आओगे वहाँ से, ठीक है। मान लीजिए उसको दो प्रोजेक्ट पूरे करने हैं, एक पावर प्रोजेक्ट है या कोई डैम बनाने का प्रोजेक्ट है, या दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है बेटा। या कोई इसको बोलते हैं ऑफ शोर प्रोजेक्ट, एक नीचे दिखाया हुआ है ऑफ शोर। ऑफ शोर बेटा क्या होता है, शोर का मतलब क्या होता है, शोर का मतलब होता है किनारा। हाँ जी, और ऑफ शोर का मतलब होता है जिसका किनारा ना हो। हाँ जी बेटा, ये समुंदर के अंदर, समुंदर के अंदर कोई सी के अंदर बेटा एक ऑयल एक्सट्रैक्शन का प्रोजेक्ट है, तेल निकालना है समुंदर में से, कोई तेल निकालना है, उसके लिए कोई, कोई प्लांट लगाना है, उसका भी बेटा कोई प्रोजेक्ट है, ठीक है। या हो सकता है अजय को कहाँ पर भेजा गया हो, यहाँ भेजा गया हो। कहने का मतलब बेटा सुनो ध्यान से, यदि किसी कर्मचारी को किसी दूर दराज के इलाके में, Remote Area में भेजा जाता है। Remote Area का मतलब जहाँ पर कंपनी का कोई प्रोजेक्ट चल रहा है, कोई पावर प्रोजेक्ट हो सकता है, या कंपनी ने कोई डैम बनाना है उसका प्रोजेक्ट हो सकता है, या समुंदर के अंदर बेटा कोई ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें ऑयल, ऑयल वगैरह निकालना है, तो वहाँ पे कंपनी को कोई प्लांट इस्टेब्लिश करना है। हाँ जी बेटा, तो ऐसी सिचुएशन में, ऐसी सिचुएशन में अजय को रहने की सुविधा, अजय को बेटा वहीं पर रहने की सुविधा दे दी। ये देखो, ये अजय को रहने की सुविधा दी गई है, ठीक है जी, एक टेम्परेरी अकोमोडेशन। हाँ जी बेटा, अजय के लिए कंपनी ने क्या किया, एक टेम्परेरी अकोमोडेशन की व्यवस्था कर दी। तो क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या ये सुविधा जो कर्मचारी को दी गई है, क्या इसके ऊपर टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा? हाँ जी बेटा, क्वेश्चन ये है कि इस सुविधा के ऊपर टैक्स लगता है या नहीं लगता। तो आंसर इज नो टैक्स। हाँ जी बेटा, the value of rent free house provided in remote area is not taxable. हाँ जी बेटा, वास्तव में देखा जाए तो ये सुविधा थोड़ी है बेटा, ये तो असुविधा है, ठीक है। एक तो पहले तो उसको घर से दूर भेज दिया। हाँ जी बेटा, पहले तो दिल्ली में स्टे कर रहा है अपनी फैमिली के साथ, एक तो उसको अपनी फैमिली छोड़ के जाना है, और वहाँ पे जो उसको प्रोजेक्ट की साइट पे जो अकोमोडेशन दिया गया है वो भी बेटा टेम्परेरी अकोमोडेशन, ठीक है। तो ये सुविधा कहाँ हुई, ये तो फैसिलिटी नहीं है, ये तो असुविधा है, तो इसके ऊपर बेटा कोई टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। तो value of rent free house provided in remote area is not taxable, या ये कह सकते हो taxable amount will be nil. हाँ जी बेटा, <clears throat> बट हाँ मान लो इस सिचुएशन में दिल्ली में जो मकान मिला हुआ है, दिल्ली के अंदर जो मकान मिला हुआ है उसको मान लेते हैं कंपनी ने उसको दिल्ली में भी एक फ्लैट दिया हुआ है जिसमें उसकी फैमिली रह रही है, उस पर तो टैक्स लगेगा बेटा। दिल्ली में जो फ्लैट की सुविधा मिली हुई है that is taxable, but project site जिस जगह पर उसको प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए भेजा गया है वहाँ पर अगर उसको जो अकोमोडेशन की सुविधा दी गई है तो वो बेटा उसका टैक्सेबल अमाउंट नील होगा। बताओ जी, क्लियर है? हाँ जी बेटा, सभी बच्चे चैट बॉक्स में लिखिए, इतनी बात क्लियर है?